प्रिय मित्रों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Study With Pradeep पे। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, ब्रेकिंग न्यूज में हम आपको बताने चल रहे हैं आज शिक्षक भर्ती से संबंधित कई बड़ी अपडेट जो आपके लिए जानना अति आवश्यक है, खास करके अगर आप प्राथमिक शिक्षक में नौकरी करना चाहते हैं तो। इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पदों की भर्ती के लिए रिक्त पद शामिल कर दिए गए हैं। पीएबी की रिपोर्ट की अगर बात करें तो लगभग तिहत्तर हज़ार सात सौ इकतीस ग्यारह पद, सॉरी तिहत्तर हज़ार सात सौ ग्यारह पद आपके खाली हैं। इसकी पूरी रिपोर्ट आज आपको सभी दैनिक अखबारों में देखने को मिल जाएगी। यदि आज नहीं प्रिंट होगा तो दो एक दिन बाद आपको देखने को मिल जाएगी। तो ये आपके लिए बड़ी खबर है जो सभी जगह पे आपको मिल जाएगी। आ, इस बारे में एक एक करके समझेंगे और कब होगा प्राथमिक शिक्षक का भर्ती यानी यूपीटीईटी, उसके बाद सुपर टेट कब होगा और शिक्षक भर्ती कब तक फाइनल होगी, इन सभी चीज़ों पे एक एक करके यहाँ पे डाटा दिया गया और सब कुछ एक एक करके बताया गया, क्रमवाइज बता दिया गया। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप पूरा वीडियो देखिएगा, अपने मित्रों को भी शेयर करिएगा। उसके पहले हम आपको बता दें कि यहाँ पे हमने आपको तीन अलग-अलग चीज़ें, जहाँ पे मैंने आपको बताया था कि आपकी भर्ती कब हो सकती है, आपका पेपर कब हो सकता है और सारी चीज़ें देखिए वही निकल करके आ रही है कि यूपीटीईटी का notification कब तक आएगा, लास्ट डेट क्या होगी और पेपर कब होगा। जो बातें मैंने बताई थी वो सभी बातें आज के दैनिक अखबारों में यहाँ पे छापी गई हैं, जो कि मैंने आज के तीन दिन पहले बता दिया था। आप जाकर के यह वीडियो देख सकते हैं। साथ में मैंने आपको बताया था प्राथमिक शिक्षक भर्ती की तैयारी कैसे करें। यदि आप लोग कंफ्यूज हैं कहाँ से करें कैसे करें, तो यूपी टेट की तैयारी कैसे करें, सुपर टेट की तैयारी कहाँ से करें, ऑनलाइन कौन सा बैच लें, कौन सा ऑफलाइन कोचिंग में जाएं, कहाँ से पेड बैच खरीदें या अनपेड बैच खरीदें, सभी चैनल के बारे में और सब किस चैनल से करें तैयारी जहां से हमारी बेहतर तैयारी होगी, सब कुछ आपको डिटेल में यहां से बताया गया है। बुक के बारे में आज हम आपको बता देंगे किस बुक से आप तैयारी करें जो आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल हो सकती है, ज़्यादा मददगार हो सकती है। क्लियर है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब जो हमें पढ़ना है, साथ में मैं एक छोटी सी जानकारी ये है कि आपके टीजीटी, पीजीटी और एलटीजीआईसी की वैकेंसी आने वाली है, जिसके लिए चैनल के द्वारा निर्णय बैच स्टार्ट किया गया जो कि पूर्णतः फ्री है। तो यदि आप नहीं जुड़े हैं तो जरूर जुड़िए। यहाँ पर नंबर दिया गया है, इस नंबर पर व्हाट्सअप करके आप जुड़ जाइए, जिससे आप इसका हिस्सा बन सकते हैं और आप इसका लाभ उठा सकते हैं। चलिए देखते हैं क्या है आज की रिपोर्ट, सबसे बड़ी रिपोर्ट जो आपके सामने। विधानसभा चुनाव से पहले प्रदेश सरकार बेसिक शिक्षा परिषद के स्कूलों के लिए शिक्षक भर्ती की प्रक्रिया दिसंबर में शुरू कर सकती है। देखिए यहाँ पर दिया गया दिसंबर में प्रक्रिया शुरू हो सकती है। परीक्षा नियामक प्राधिकरण ने 28 नवंबर को अध्यापक पात्रता परीक्षा कराने का प्रस्ताव भेजा। 28 नवंबर को अध्यापक पात्रता परीक्षा यानी यूपीटीईटी कराने का प्रस्ताव भेज दिया गया है यूपीटीईटी का। ठीक है, हालांकि अभी तक रिक्त पदों की संख्या तय नहीं है। राज्य सरकार ने इक्यावन हजार रिक्त पद पर भर्ती की घोषणा की है, जबकि समग्र शिक्षा अभियान के समग्र शिक्षा अभियान के वार्षिक कार्ययोजना के मुताबिक तिहत्तर हजार से ज़्यादा पद रिक्त हैं। राजस्व परिषद के चेयरमैन की अध्यक्षता में बनी कमेटी की रिपोर्ट आने के बाद ही रिक्त पदों की अंतिम संख्या तय हो सकेगी। प्रदेश सरकार ने सुप्रीम कोर्ट में इक्यावन हजार एक सौ बारह रिक्त पदों पर हलफनामा दायर कर दिया है। कितना?
कितना किया गया है? इक्यावन हज़ार एक सौ बारह, यानी ये तो फिक्स हो गया कि इक्यावन हज़ार एक सौ बारह पद आने वाले हैं और सरकार के ट्वीट कर भर्ती का भी ऐलान किया है। वहीं इसी वर्ष जून में हुई पीएबी की बैठक में परिषदीय स्कूलों में तिहत्तर हज़ार सात सौ ग्यारह पद रिक्त होने की जानकारी केंद्र सरकार को दी गई है। अगले हफ्ते हो सकता है ऐलान। कमेटी अगले हफ्ते रिपोर्ट सौंप सकती है और इसके बाद ही रिक्त पदों की संख्या तय करके नई शिक्षक भर्ती का ऐलान होगा। इसकी प्रक्रिया सरकार दिसंबर में शुरू कर सकती है। भले ही शिक्षक भर्ती की लिखित परीक्षा का आयोजन या फिर उसका रिजल्ट नई सरकार आने के बाद घोषित हो, क्योंकि इस बीच चुनावी अधिसूचना भी जारी होने की संभावना है। 2018 में तेजी से कराई गई थी भर्ती। लोकसभा चुनाव से पहले वर्ष 2018 में अड़सठ हज़ार पाँच सौ शिक्षक भर्ती की नियुक्ति पत्र सितंबर में बांटे गए थे। इसी, उसी मंच से मुख्यमंत्री ने रिकॉर्ड समय में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती कराने की घोषणा कर दी थी। इसके लिए अध्यापक पात्रता परीक्षा के अगले हफ्ते में कराई, अध्यापक पात्रता परीक्षा नवंबर के पहले हफ्ते में कराई गई। वहीं दिसंबर बाईस दिसंबर को शिक्षक भर्ती का आवेदन लेकर के 6 जनवरी को। अगर आप मेरी बात को ध्यान से सुने होंगे, जो मैंने इसके पहले वीडियो में बताया था, ध्यान से देखिए। यहाँ पे नवंबर में क्या किया गया, आप देखिए नवंबर में कराया गया पेपर, नवंबर के कह रहा है इसके लिए शिक्षक पात्रता परीक्षा नवंबर के पहले हफ्ते में मान लेते हैं, नवंबर में हम 1 नवंबर को मान लेते हैं, ठीक है। उसके बाद 22 दिसंबर को शिक्षक भर्ती परीक्षा के लिए आवेदन लेकर के 6 जनवरी को पेपर कराया गया और 6 जनवरी को सुपर टेट का पेपर। अगर इसमें गैप देखें, हम एक इसको 6 मान लेते हैं, 6 से 6 का गैप अगर हम देख लें तो एक महीना नवंबर का और एक महीना दिसंबर का, ठीक है। 60 दिन का समय मिला जिसमें हमारा रिजल्ट भी आया यूपीटीईटी का और सुपर टेट का पेपर भी हो गया। मैं आपको बता दूं कि इस साल चुनाव है और इस साल ये काम अवश्य होने वाले हैं, आप बाद में पछताएं ना, इसलिए लगातार हम आपसे कह रहे हैं कि आप अपनी तैयारी जारी रखें। और आज बेस्ट बुक हम आपको बताने वाले हैं किससे तैयारी करें, जरूर देखिएगा, आपको उसका लाभ मिलेगा, ठीक है। लिखित परीक्षा करा दी गई, जबकि इसके पहले यह परीक्षा कराने में न्यूनतम 3 महीने का समय लगता था, लेकिन राज्य सरकार ने अपना वादा निभाते हुए शिक्षक भर्ती को तेजी से पूरा कराया था, ठीक है। अब यहाँ आप देखिए सारी चीज़ें दी गई हैं, मैंने आपसे बता दिया कि निर्णय बैच आप ज्वाइन कर सकते हैं, उसके साथ ही और सारी चीज़ें ज्वाइन कर सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगला वीडियो जो आपका आने वाला है, हम यूपी टेट में कौन सी बुक पढ़ें और सुपर टेट में कौन सी बुक पढ़ें जो हमारे लिए बेनिफिशियल होगा, तो हम आपको एक दो बुक पढ़ बताने वाले हैं और साथ में कुछ नोट्स बताने वाले हैं, तो आप ज़रूर जुड़िएगा और उस वीडियो को ज़रूर देखिएगा जो आपके लिए हेल्पफुल होगी और लाभदायक होगी। हम उम्मीद करेंगे उससे आपका सिलेक्शन भी 100% निश्चित होगा, ठीक है। तो फिर मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। जय हिंद।